Channel पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि unique videos की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ लेना।
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सैमसंग फ़ोन के होम स्क्रीन और ऐप स्क्रीन की आ, कुछ सेटिंग देखने वाले हैं, यानी कि होम स्क्रीन की सेटिंग देखने वाले हैं और ऐप स्क्रीन की सेटिंग देखने वाले हैं कि हमें जो है सैमसंग के फ़ोन में ऐप स्क्रीन की सेटिंग किस तरह से रखनी है और किस तरह से हमें इसका यूज़ करना है। यहाँ पर क्यों होने वाली वीडियो में इस वीडियो का जो है हमें सजेशन बताया गया था कि आप इस चीज़ पर हमें जो है डिटेल में वीडियो बनाएं। तो यहाँ पर जो है आपको ऐप स्क्रीन और होम स्क्रीन ये दोनों अलग अलग कंसेप्ट होते हैं। यहाँ पर जो है आपको एक पेज पर ज़्यादा से ज़्यादा ऐप्स मिल पाए, साथ ही जो है ये जो आपके सारे ऐप्स है वो आप प्रॉपरली वहाँ पर जो है इजीली सर्च कर पाओ। सारी चीज़ें मतलब आज की इस वीडियो में आपको देखने के लिए मिलेगी। वीडियो को आप लोगों को एंड तक देखना है। जो लोग जानते हैं ऐप स्क्रीन और होम स्क्रीन के बारे में डिटेल में स्किप कर सकते हैं और जो लोग नहीं जानते वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो सैमसंग के फ़ोन को हम लोग यूज़ कर रहे हैं इस वीडियो के लिए। यहाँ पर एम फिफ्टी थ्री फाइव जी ये वाला फ़ोन है। तो हम लोग ऐप स्क्रीन को ओपन करेंगे। ऐप स्क्रीन को ओपन करने के लिए दो तरीके हैं। जब आपने अगर ऐप स्क्रीन वाला बटन अपनी स्क्रीन पर लेकर नहीं लाकर नहीं रखा हुआ है, मतलब ऑन नहीं करके रखा हुआ है, तो आप दो फिंगर से स्वाइप अप करके ओपन कर सकते हो। और अगर ऐप स्क्रीन का बटन है तो, तो आप ऐप स्क्रीन पर जो ऐप बटन है उस पर क्लिक करके भी ऐप स्क्रीन को ओपन कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग सबसे पहले ऐप स्क्रीन को ओपन करेंगे, वहीं पर हमें सारी सेटिंग मिल जाती है। इसके लिए अलग से सेटिंग में जाने की ज़रूरत नहीं है। तो हम लोग ओपन करेंगे ऐप्स को।
Home. App screen. Microsoft Apps. Stop.
यहाँ पर आपको मोर ऑप्शन का बटन ढूंढना है।
Zero. Six Google. Mic. Accessible and search. More options.
ठीक है, मोर ऑप्शन का बटन ढूंढना है, यहाँ पर उसको ओपन करना है।
Pop up window.
मोर ऑप्शन को ओपन करने के बाद यहाँ पर देखिए सेटिंग्स है।
Settings. Sort. Settings.
सबसे पहला ऑप्शन है सॉर्ट और सेटिंग। तो सॉर्ट में जो है आपको ए टू जी ये वाला सेट करके रखना है ताकि आपको इजीली जो है एप्लीकेशंस आसानी से मिल जाए। मतलब सबसे पहले ए वाली एप्लीकेशंस आएगी, उसके बाद बी वाली एप्लीकेशंस आएगी, इस तरह से, है ना। तो ये इस बात का आपको ध्यान रखना है, सॉर्ट में ए टू जी वाला आपको सेट करके रखना है। फिर हम सेटिंग में चलेंगे यहाँ पर।
Home screen settings.
अब हम लोग सीधे यहाँ से होम स्क्रीन सेटिंग में आ गए।
Home screen. Search. Home screen layout. Home and app screens.
अब home screen layout, home and app screen. अब आपको अगर जो है यहाँ पर जो आपकी जो एप्लीकेशंस है वो अलग-अलग चाहिए, यानी कि होम स्क्रीन पर कोई भी एप्लीकेशन नहीं चाहिए और ऐप स्क्रीन में ही सारी एप्लीकेशन चाहिए, कुछ लोग ऐसा यूज़ करते हैं।
Home screen. Home screen layout. Home and app screens.
तो यहाँ पर होम एंड ऐप स्क्रीन आप यूज़ कर सकते हो या फिर उसको चेंज भी कर सकते हो। यहाँ पे देखिए
Home screen layout. Home screen layout. Selected. Home and app screens.
Home and app screen अलग-अलग रखा हुआ है।
Not selected. Home screen only.
Home screen only, सिर्फ होम स्क्रीन रहेगी, आपको वहाँ पर सारे के सारे एप्लीकेशंस होम स्क्रीन पर ही देखने के लिए मिल जाएंगे, आपको कोई ऐप स्क्रीन वगैरह खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
Keep things organized by arranging your widgets and favorite apps on the home Screen. All your apply disabled.
Apply button disable है क्योंकि हमने चेंज नहीं किया, तो हमें होम स्क्रीन और ऐप स्क्रीन अलग अलग रखना पसंद है, क्योंकि हम होम स्क्रीन पर कुछ वॉलपेपर वगैरह भी सेट करते हैं या फिर कुछ इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन भी रखते हैं। तो होम स्क्रीन और ऐप स्क्रीन हम अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेट कर सक, करते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेट कर सकते हो।
Home screen settings. Home screen grid 4x6.
अब यहाँ पर home screen grid four X six हमने यहाँ पर सेट करके रखा हुआ है, यानी कि होम स्क्रीन पर अगर आप कोई एप्लीकेशन सेट करते हो तो वहाँ पर आ, मतलब जो रोज और कॉलम्स वगैरह होते हैं वो कितने आ, आ, होने चाहिए। तो यहाँ पर फोर एक्स सिक्स है, तो आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो।
4x5 selected. Home. 4x6 selected. With 5x5 not selected. 5x6 not selected.
Five x six यानी कि आ, मतलब कुल मिला के पाँच रो होंगे, छः कॉलम्स होंगे इस तरह से, है ना। तो इसको जो है आप सेट कर सकते हो।
Cancel button.
तो हम यहाँ पर इस पर
5x6 5x6 selected. Can done button.
डन करेंगे। अब इससे होगा ये कि आपका जो एक पेज है, एक पेज में इतने इतने सारे जो एप्लीकेशंस आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे, है ना।
Home screen App screen page 1 of 5. 6 Google. Search.
तो इसको जो है आपको इस तरह से सेट करना है।
More options. Pop up window. Settings. Home screen settings.
फिर से सेटिंग में चलेंगे हम, सेटिंग चेंज करने की वजह से होम स्क्रीन पर पहुँच गए थे,
Home screen search. Home home screen grid 5x6.
ठीक है। यहाँ पर फाइव एक्स सिक्स हमने करा हुआ है। अब यहाँ पर ज़्यादा एक पेज पर ज़्यादा एप्लीकेशन हमें मिलेंगे। उसी तरह से
App screen grid 5x6.
ऐप स्क्रीन पर भी जो है आपको एक पेज पर ज़्यादा एप्लीकेशन दिखे। मान लीजिए आपके पास आ, मतलब साठ सत्तर या सौ एप्लीकेशन है, तो उसके लिए कितने सारे पेजेस बनेंगे। जैसे अभी हमारे पास आठ पेजेस बन जाते हैं, है ना। अगर हम फोर फोर एक्स सिक्स रखें या फोर एक्स फाइव रखेंगे तो आठ से दस पेजेस बन जाएंगे। लेकिन अगर आप फाइव एक्स सिक्स रखोगे तो एक पेज रखोगे ज़्यादा एप्लीकेशंस आएंगे, है ना। तो इसके लिए आपके जो पेजेस है वो चार से पाँच पेजेस में जो है आपके एप्लीकेशंस डिवाइड हो जाएंगे। एक पेज पर आपको ज़्यादा एप्लीकेशन देखने के लिए मिलेंगे, यानी कि पेजेस कम टाइम पर आपको चेंज करने होंगे। तो ये आप सेटिंग यहाँ पर कर सकते हो।
Folder grid 3x4.
फोल्डर जो है आप कोई ओपन करते हो तो उसमें कैसे रखना है ये आप यहाँ पर सेट कर सकते हो।
Discover. Discover apps recommended based on your interests.
ये डिस्कवर यहाँ पर होगा कि आप जो इंटरेस्ट, आप जो जिन एप्लीकेशन में आपको इंटरेस्ट है, है ना, आप नेट पे क्या सर्च करते हो तो उस, उसके कुछ सजेशंस आपको होम स्क्रीन के और ऐप स्क्रीन के ऊपर मतलब बॉटम में दिखाई देगा होम बटन के ऊपर। तो इसको आप बंद करके रखिए, काफ़ी ज़्यादा इरिटेशन होता है इससे, थोड़ा सा डिवाइस मतलब हैंग भी होता है, तो इसको बंद ही करके रखिए।
Off. Discover. Add media page to home screen. Google Discover.
गूगल डिस्कवर जिसके बारे में मैंने डिटेल में वीडियो बनाया था, अगर आपको होम स्क्रीन पर चाहिए तो आप इसको ऐड करके रख सकते हो।
On. Add media page to home screen.
हमने ऑन करके रखा हुआ है क्योंकि हम गूगल डिस्कवर को यूज़ करते करते हैं। आप भी यूज़ करें, अगर आपने उस फीचर का यूज़ नहीं किया है तो यूज़ करिए, काफ़ी ज़्यादा काम की चीज़ें मिल जाती है आपको गूगल डिस्कवर में।
Show app screen button on home screen. On.
जो हमने ऐप स्क्रीन बटन की पहले स्टार्टिंग में बात की, ये वही बटन है। मतलब आप दो फिंगर से भी ऐप को ओपन कर सकते हो। अगर दो फिंगर से आप नहीं ओपन कर पा रहे हो तो ऐप बटन को आप होम स्क्रीन पर लेकर आ सकते हो। सीधे उस पर क्लिक करोगे तो आपकी ऐप स्क्रीन खुल जाएगी। यहाँ से ऑन ऑफ का बटन मिलता है,
Lock home screen layout. Prevent items on the home screen from being removed or repositioned. Off.
ठीक है। रिपोजिशन के लिए आप जो है इसको होम स्क्रीन लेआउट को लॉक कर सकते हो, लेकिन इसको आप रहने दीजिए, ऑफ ही करके रखिए।
Add new apps to home screen. On.
Add new app to home screen on है। अब अगर प्ले स्टोर से कोई एप्लीकेशन आप इंस्टॉल कर रहे हो तो वो ऑटोमेटिकली आपके होम स्क्रीन पर ऐड हो जाए, तो ये भी आप यहाँ पे सेटिंग करके रख सकते हो। हमने यहाँ पर ऑन करके रखा है, आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो।
Hide apps on home and app screen.
अगर आपको एप्लीकेशन होम स्क्रीन और ऐप स्क्रीन से हाइड करना है तो आप यहाँ पे हाइड कर सकते हो। वो एप्लीकेशन आपको फिर हाइड ऐप में ही जो है देखने के लिए मिलेगी। ईजिली कोई भी एप्लीकेशन को आप हाइड करके रख सकते हो। तो ये काफ़ी ज़्यादा काम का फीचर है, आप इसका यूज़ कर सकते हो।
App icon badges. Show with number.
अब ऐप आइकॉन बैचेस, जो भी आपके जो आइकॉन्स के जो नंबर्स है वो सारे वहाँ पर आपको दिखाई देंगे, आप इसको ऑन करके रख सकते हो।
On. App icon badges. Swipe down for notification panel. Open the notification panel by swiping down anywhere on the home screen. On.
Home screen पर कहीं भी आप स्वाइप डाउन करोगे तो आपका नोटिफिकेशन पैनल ओपन होगा, इसको ऑन करके रख सकते हो।
Rotate to landscape mode. Off.
ये काफ़ी सारे लोगों का जो है ऑन होता है और इसी चीज़ के चलते जो है ये वीडियो बनाना पड़ रहा है। सवाल भी इसलिए किया गया था कि जो है कहीं भी किसी भी स्क्रीन पर रोटेट हो जाता है तो इस फंक्शन को आपको ऑन कर ऑफ करके रखना है, तो आपको जो है ये स्क्रीन रोटेशन वाला फीचर जो है परेशान नहीं करेगा। जब भी आप अपने डिवाइस को रोटेट करोगे तो आपको जो है बॉटम स्क्रीन में आपको एक बटन मिलता है टॉप राइट का, बॉटम राइट कॉर्नर पे रोटेट स्क्रीन का, उस पर जब क्लिक करोगे तो ही आपकी स्क्रीन जो है लैंडस्केप में आएगी।
About home screen.
ठीक है, तो ये आ, कुछ फीचर्स थे होम स्क्रीन वाले। उम्मीद करते हैं आप लोगों को आ, सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी। आप इस तरह से जो है अपने फ़ोन, सैमसंग के फ़ोन की सेटिंग कर सकते हैं और आ, जो है इस सेटिंग को यूज़ कर सकते हो।
Stop. Zero seven zero. Stop.
जो अदर यूज़र है जो सैमसंग के डिवाइस नहीं यूज़ कर सकते उन करते हैं वो लोग माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर को यूज़ करिए और माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर को यूज़ करते हुए सारी चीज़ें ऑलमोस्ट सिमिलर सिमिलर है तो उनको उसको आप यूज़ करिए और उसमें काफ़ी सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं। हाँ, सैमसंग यूज़र को रिकमेंड नहीं करते माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर, क्योंकि सैमसंग का लॉन्चर एक्सेसिबल होता है। बाकी अदर डिवाइसेस वाले जो लोग, जिन लोगों को अपना डिफ़ॉल्ट लॉन्चर पसंद नहीं आता वो माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर का यूज़ करिए और जो है इसी तरह से जो है कुछ सेटअप वो कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आप लोग ज़रूर इस वीडियो को सभी के साथ शेयर करेंगे। मिलता हूँ किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में। Telegram WhatsApp group about page में है, आप लोग जाके जुड़ सकते हो। Tech assistant for blind dot com पर विजिट ज़रूर करें। मैं था Jitu Raj, जय हिंद।